हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investingwithhardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट में। अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जितनी भी वीडियोज मैं अपलोड करूं आप लोगों तक नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले पहुंच जाए। बात करेंगे हैप्पीएस्ट माइंड्स की, जिसने अपने क्वार्टर थ्री के नंबर्स जो हैं आज के दिन में पेश कर दिए हैं। कैसे कुछ नंबर्स देखने को मिलेंगे, लेकिन उससे पहले जो है एक और बड़ी अनाउंसमेंट है कि reappointment of the whole time director जो है यहाँ पे उनकी तरफ से भी अपॉइंट कर दिया गया है। और the board has approved the reappointment of mister Ashok Soota as the whole time director of the company. तो पहला अपडेट ये यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सेकेंडली अब चलते हैं कि क्वार्टर के नंबर जो हैं हैप्पीएस्ट माइंड ने कैसे पेश किए हैं आज के दिन में। तो सारी की सारी जो वैल्यूज हैं यहाँ पे हैप्पीएस्ट माइंड की, वो सारी की सारी वैल्यू जो है वो लाख में दे रखी है। क्वार्टर एंडेड नंबर्स हैं, क्वार्टर थ्री, क्वार्टर टू और लास्ट ईयर क्वार्टर थ्री के नंबर्स हैं। सबसे पहले रिवेन्यू की अगर बात करें, यानी कि टोटल रिवेन्यू कंपनी का कितना रहा है, तो तैंतालीस हजार चार सौ सत्रह लाख के आसपास का, यानी कि मोटे मोटे तौर पे समझते हैं चार सौ चौंतीस करोड़ का, जो कि क्वार्टर टू में था चार सौ अट्ठाईस करोड़ का और लास्ट ईयर था तीन सौ चौहत्तर करोड़ का। तो ईयरली एंड क्वार्टरली बेसिस पे टोटल रिवेन्यू बढ़ता हुआ नजर आया है। टोटल खर्चे की बात करें तो तीन सौ चौवन करोड़ के आसपास का खर्चा इस क्वार्टर में है, जो कि लास्ट क्वार्टर में तीन सौ उनचास करोड़ का था और लास्ट ईयर दो सौ तिरानवे करोड़ के आसपास का खर्चा था। तो खर्चा भी बढ़ा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, जिस तरीके से रिवेन्यू बढ़ा है। और अगर बात करें कि प्रॉफिट फॉर द पीरियड की अगर बात करें तो उनसठ करोड़ के आसपास का कंपनी का प्रॉफिट अब की बार है, जो कि अट्ठावन दशमलव चार छह करोड़ जो था लास्ट ईयर था और अब की बार fifty nine point six two करोड़ है और लास्ट ईयर क्वार्टर थ्री के अंदर सत्तावन दशमलव पाँच आठ था। यानी कि ये फिगर्स हैं, मतलब कि बढ़त तो देखने को मिली है, साढ़े सत्तावन करोड़ से बढ़कर साढ़े उनसठ करोड़ हो गया है। और अगर क्वार्टरली बेसिस पे देखें तो साढ़े अट्ठावन करोड़ से बढ़कर भी साढ़े उनसठ करोड़ है। तो एक करोड़ के आसपास का इजाफा जो है क्वार्टरली बेसिस पे है, लेकिन ईयरली बेसिस पे दो करोड़ के आसपास का इजाफा देखने को मिल रहा है। ईपीएस की बात करें तो बेसिक एंड डायल्यूटेड, तो जिसकी फेस वैल्यू अभी दो रुपये है, थ्री पॉइंट नाइन एट है बेसिक और थ्री पॉइंट नाइन सिक्स जो है डायल्यूटेड है। तो ऑलमोस्ट जो है ईपीएस के अंदर जो है गिरावट जरूर देखने को मिली है ईयरली बेसिस पे। हालांकि दो करोड़ का कंपनी ने प्रॉफिट जरूर जनरेट किया है ईयरली बेसिस पे, लेकिन ईपीएस जो है बेसिक और डायल्यूटेड जो है वो दोनों ही जगह ईयरली बेसिस पे डिक्लाइन हुआ है। तो नंबर्स उतने ज़्यादा बहुत ही धमाकेदार भी नहीं कह सकता हूं मैं और बहुत ही ज़्यादा खराब भी नहीं कह सकता हूं। तो एक मीडियम जो है आप कंसिडर करके चले कि हैप्पीएस्ट माइंड्स के नंबर्स उतने ज़्यादा अच्छे या उतने ज़्यादा बुरे नहीं आए हैं।